अस्सलाम अलेकूम आप देख रहे हैं होम कुकिंग जाय का आज हम कस्टेट शर्बत की रेसिपी आपके साथ शेर करेंगे समर में ये डिन बहुत अच्छा लगता है और इफ्तियार के वख भी आप इसे बना सकते हैं ये बहुत ही जियादा मज़ेदार बनता है चलिए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं मैंने यहां पे एक पॉल में थोड़ा सा पानी लिया है ये है अगर अगर ये एक पैक में इतना सा अगर अगर आता है इसको आप चाइना ग्रास भी कहते हैं ये इसी तरीखे का आता है सारा एक पैक मैं इसमें पानी में डालते थोड़ी देर के लिए इसे भिगने के लिए रख दूँगी इस तरीखे के पीसस करके आप इस पानी में डाल दे दो कब भरके पानी को मैंने पैन में डालके पकन 10 민re है भीगने के लिए रखा था अब इसको उठा की तरीके से ensuite डाल देगे शकर ना डालेंगे तो अगर अगर थीक रहेगा इसलिए थोड़ी सी शुगर आप इसमें डाल दें Kilis इसको अच्छे से मिक्स करके पकने के लिए रिखेंगे, देखे ये अच्छे से पक रहा है, हाई फ्लेम पर ही हम इसको 5-10 मिनिट्स के लिए अच्छे से पकाएंगे, 10 मिनिट्स हमने इसको अच्छे से पकाया है, अब हम एक प्लेट में डाल के इसको चक कर लेंगे, ये ठीन में अगर को डालोंगी और यहां पर और आगर को डालोंगी और अगर दालोंगी दो बड़े चमच भर लगे के अगर अगर दालगी, इस तरीके नें चमच की मतब से अच्छे से अच्छी मिक्स कर लए और इस तरीके आप इसी तरीके से रख देम तो यह अच्छे से जम जायगा अच्छे से में बैड जम जाएंगर हैं ग्राइट बैडकिस दिल आफ़ टाभ जाएगा इस टाफ़ सबोस दों के लिए इसको ऊच्छे से्दाभार क्रोव तोड़ी देर के लिए इसको इसी तरीफ़िसे रख इसमें मैं 1 सपून बेसले डाल दूँगी अच्छे से मिक्स कर दें अच्छे से मिक्सके करके इसकोौप साइट में रख conflicts कि लिए एक लीटर दूद मैंने दूद को मैंने रिद कर अच्छे से दूद में again ऐसके पीसेस बना लेंगे उसके कट कर ले इसारीह से कट कर मुशने के आसानी ही दिप यह कि देवाइब किम सुज़ भाइब से सब्सक्राइब खाननेयसपस अगरवर अजम शुखा है सार अगर अगर अपिस से दमा रहे है दूद का यहां पर अच्छे से उबाला चुका है, अब हम इसमें half cup शुगर को डालेंगे, मीठा आप अपने टेस्ट के मुताबिक एड़ कीजिए, शुगर को डालके हम इसको high flame पर ही 5 minutes के लिए अच्छे से पकालेंगे, मैंने यहां पर 2 टेबल स्पून कस्टेट पॉडर इसके साथ हम दूद को मिक्स कर लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद आप थोड़ा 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 यहां पर कस्टेट डालते जाएं और इसको अच्छे से मिक्स करते जाएं, तरीखे से अप थोड़ा थोड़ा ही डालें और मिक्स करते जाएं, सारे कस् पर 5 मिनिट्स के लिए पकाएंगे, 5 मिनिट्स इसको अच्छे से पकाने के बाद हम इसको चल होने के लिए फ्रिज में रख देंगे, कस्टेड मिल्क हमारा इहां पर चल हो चुका है, इसका पर देशस्ट पर दाल ज Baldi, अब मैं यहां पे कलरफुल अगर अगर को इसमें डाल दूंगी को मैंने यहां पे डाल दिया है अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे कलरफुल अगर-अगर हमारा यहां पे बहुत अच्छा सा लग रहा है आप इस तरीखे से अगर-अगर को कलरफुल बनाए इस इसे वागिमी आजे आगए काजू लिया है इन दोनों को मैंने फैनर छॉप कर लिया है इसको मैं शरबत में डाल गासा जोगी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूगी ऑब यहां पे मैं आपको सर्फ करके दिखाऊँगी ग्लास लिया है जालाज में इस तरीके से घीरे द देखे हमारा कस्टेज शर्वत यहां पर बनके तयार है यह बहुत कलर पुर और बहुत ही टेस्टी बना था आप भी इसको जरूर प्रै कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताएगा लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फैमली और फ्रेंज के साथ भी आप इस भू्तาी नहीं डाप सब्सक्राइब कर दो के समद्सक्राइब पूलिए आपकान का पर प्रेंज कर दो म मैंने के सी कमेंट्स क czasu कना कामने कीजिए ट पकते है मैं आपको करता है तक प्र्दोंस।